हेलो आवी वन, वेल्स अगेर वल्कम बाक टो मैं चानल एक फिर साप से एक स्वागत है हमारी अपनी चानल में आज के इस वीडियो में नियू प्लाउस, स्लीप्स आड नेक डिसाइन्स अईटेयास मनचाएंगे वो भी सिर्फ पाप्रिक के साथ हो सो फ्रेंट्स सभी डिसाइन्स को देखने के लिए इस वीडियो को इंटेयो जरूर देगे वो भी बेन स्कृप्स करी नहीं तो हो सकता है जो डिसाइन्स आपको परसेद आने वाले हो आप उसे मिस करें दो आपको इस वीच्टर में डिफिट बाड़न में ब्लाउस नेक डिसाइन देखने मिल जाएंगे फ्रेंट्स साइट की और बाक साइट की सभी डिसाइन्स बहाद बेर फुल है सो फ्रेंट्स आपको जो भी डिसाइन अच्छी लेगी आप इस अपने ब्लाउस के साथ सेरेर से डिजाइन करें आप पाठी में ब्लाउस बिनवा सकते हो इन नेक डिसाइन को यूज़ करके सिल्फ फाबरिक अभी काफी जादा ट्रेंड में चले वे हैं आपको ये बहुत बेर फुल सा लुक भी देते हैं छासा कि आप देखी रहे हो सो फ्रेंट साफ को जो भी डिजाइन में में रही हो आप उसमयच का इसके इसका इसका देले आपने तियरल को देखाकर आप एक ते इस अपने बेटिंग डियर ब्लाउस में इन ब्लीजाइन को जरूर से उसकरें आप पुर्फ स्लीफ के साथ इन बैक निक डिजाइन को बिनवा सकते हो, बीनिक डिजाइन आप बैक में यूज़ कर सकते हो, बूत निक ब्लाउस आप बना सकते हो, निट फाब्री के साथ, आप पोटी बिटन्स का यूज़ कर सकते हो, बैक ओपन ब्लाउस बिनवा सकते हो, बटन के साथ आप ट्राइ कर सकते हो, कट्राइब के साथ आप फ्रेंट ओपन ब्लाउस में बीनेक डिजाइन को ट्राइ कर सकते हो आप अलगोलिन का स्लेव बना सकते हो, प्लेन में आप ट्राइ कर सकते हो आप इस तरह के कॉलनेक ब्लाउस को बिनवा सकते हो आप बाक ओपन ब्लाउजेज में डीप कटार बना सकते हैं, डीप शेप आप ट्राइ कर सकते हैं, क्रिस्कोस डिजाइन आप ट्राइ कर सकते हैं तो फेंट्स कहें जाएं मत, क्योंकि आगे इस वीडियो में आपको और भी अलग लग तरह के इस टाइस में एक सुटकर एक बहुत ही बहत्री नेक डिजाइन जाएंगे जिने आप अपने ब्लाउज के साथ यूज करके, आप अपने ब्लाउज को एक डिजाइन आप ट्रें करके अंच आप पहली वारा हैं तो चाहिए को भी सब्सक्राइब करना मत भूले लावले सब्सक्राइब अटन पर क्ले करके और साथ मेल आके इनको भी जरूर से प्रस कर लें ताकि मैं जब भी को इन ये वीडियो का फ्लोट करूँ तो आपको इनका नोटिफिकेशन में कल को ने आप मेरे घू किशह बीचर वीडियो को मिस्क्रार पाओ अट आप किसी ब्लाउस इस आएग में वीडियो क्यो देना चाहते हो तो मुझे शेयर कर सकती हो आपको ये वीडियो कैसा लhö 걸ा ये भी मुझे कमेंट करके जरूर बताना याँ झाल झाल